Hello students, welcome. जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस टाइम पे फिफ्थ यूनिट अपनी पढ़ रहे हैं और फिफ्थ यूनिट जो है हमारी वो cultural heritage और Performing Arts के ऊपर है। तो लास्ट लेक्चर में भी हमने कुछ Performing Arts देखी थी। अब आज के इस लेक्चर में भी हम बाकी जो हमारे सिलेबस में Performing Arts हैं उनको कंप्लीट करेंगे। तो इसमें हम सबसे पहले आज शुरू करेंगे, पहली हमारी परफॉर्मिंग आर्ट है Dance. ठीक, तो Dance बेसिकली क्या होता है? Dance बेसिकली आपके लेग्स का और आपके हैंड्स का मूवमेंट होता है और इसमें हम Dance के थ्रू क्या करते हैं, कई बार स्टोरी टेलिंग करते हैं Dance के थ्रू, कई बार हम अपने एक्सप्रेशंस को एक्सप्रेस करते हैं। ठीक है, तो जब हम इंडियन Dance की बात करते हैं तो जो हमारा इंडियन Dance है वो बेसिकली दो टाइप का होता है, एक है क्लासिकल और दूसरा है फोक Dance. और दोनों में डिफरेंस बहुत है, है ना। दोनों को अगर हम स्टडी करें तो दोनों में हमें काफी डिफरेंस देखने को मिलता है। और जो मेजर डिफरेंस है दोनों के बीच में वो क्या है, ओरिजिन। ये Dance कैसे बने, ठीक है, कैसे इनका ओरिजिन हुआ, ये बेसिक डिफरेंस है दोनों Dance के बीच में, क्लासिकल और फोक Dance के बीच में। जब हम क्लासिकल Dance की बात करते हैं तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक लिटरेचर का नाम लूंगा, भरत मुनि हुए हैं। भरत मुनि ने एक लिटरेचर लिखा है नाट्यशास्त्र। तो नाट्यशास्त्र के अंदर बेसिकली जितनी भी Performing Arts हैं इंडिया के अंदर उनके बारे में बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन हमें पढ़ने को मिलती है, बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलती है। तो नाट्यशास्त्र में बताया गया है कि ये जो क्लासिकल Dance है बेसिकली ये जैसे हमने सेकंड यूनिट में जब वेद पढ़े थे और उसमें हमने आ, क्या कहते हैं आपका सामवेद पढ़ा था, तो हमने ये कहा था कि सामवेद से ही आपका जो music है और Dance है वो कहीं ना कहीं ओरिजिनेट हुआ है। तो ये जो हमारा क्लासिकल Dance है ये हमारे इंडियन कल्चर में डीपली रूटेड है, ठीक है, and it has deeply rooted relation with the Natyashastra, क्योंकि नाट्यशास्त्र में ये सारे Dance या जो अभी हम क्लासिकल Dance के बारे में पढ़ेंगे वो उनको बताया गया है और उनके क्या-क्या स्पेसिफिक फीचर्स हैं ये भी बताया गया है। ठीक है, जितनी भी क्लासिकल Dance फॉर्म है वो भी नाट्यशास्त्र के अंदर मेंशन्ड है। लेकिन जो हमारा फोक Dance होता है, फोक Dance बेसिकली आपका लोकल ट्रेडिशन के ऊपर बेस्ड होता है। जैसे कोई पर्टिकुलर कम्युनिटी है, पर्टिकुलर कोई कास्ट है, पर्टिकुलर कोई ट्राइब है, वो उनका जो Dance होगा वो बेसिकली फोक Dance होगा, जिसको लोक नृत्य बोलते हैं। ठीक है, और ये जो फोक Dance होता है ये किसी स्टेट का, किसी राज्य का Dance हो, जैसे यूपी का कोई Dance हो, या फिर आपका आसाम के अंदर जंगलों में कोई ट्राइब रहती है उनका अपना कोई dance हो। तो बेसिकली फोक dance जो होता है वो स्टेट के ऊपर और या फिर ज्योग्राफिक रीजन जो होता है उसके ऊपर डिपेंड करता है। फिर और क्या डिफरेंस है दोनों के बीच में? क्लासिकल dance के अंदर बेसिकली जो कॉस्ट्यूम्स वियर किए जाते हैं, कॉस्ट्यूम पहने जाते हैं, वो पर्टिकुलर होते हैं, स्पेसिफिक होते हैं, ठीक है, फिक्स्ड होते हैं कि अगर भरतनाट्यम क्लासिकल dance होगा तो उसके लिए क्या कॉस्ट्यूम होगा। लेकिन फोक dance के अंदर बेसिकली क्या होता है, जो कम्युनिटी होती है, जो ट्राइब होती है, जो कास्ट होती है, उनकी जो अपनी ड्रेस होती है एक, है ना, उसको पहन के वो फोक dance करते हैं, ठीक है। Now basic element of classical dance, अब देख लेते हैं कि dance के बेसिक एलिमेंट्स क्या-क्या हैं। तो जो मैंने अभी आपको बताया, बताया नाट्य शास्त्र जो है किसने लिखा, भरत मुनि ने लिखा। तो अभी ये आपका एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है, है ना, कि नाट्य शास्त्र किसने लिखा, ठीक है। तो आंसर में आप किसको टिक करेंगे, भरत मुनि को टिक करेंगे। तो जब हम नाट्य शास्त्र की स्टडी करते हैं तो हमें dance की वेरियस फॉर्म्स के बारे में, उसकी कैरेक्टरिस्टिक के बारे में, अ, इंफॉर्मेशन मिलती है। तो बेसिकली dance के दो बेसिक एस्पेक्ट हैं क्लासिकल dance के। अभी हम क्लासिकल dance की बात कर रहे हैं यहाँ पे। पहला इसमें बेसिक एलिमेंट है लास्य। लास्य क्या होता है? लास्य एक dance की फॉर्म होती है जो ग्रेस, भाव, रस और अभिनय को डिनोट करती है। और बेसिकली ये फेमिनाइन फीचर होता है, मतलब फीमेल से इसको रिलेट करते हैं। जनरली ये जो लास्य स्टाइल होता है dance का, ये फीमेल्स जो होती हैं वो परफॉर्म करती हैं। सेकंड बेसिक एस्पेक्ट है तांडव। This is symbolic to male aspect, ठीक है। जनरली जो ये, अ, तांडव फॉर्म है इसको जो मेल डांसर्स होते हैं वो परफॉर्म करते हैं, और तांडव के अंदर ज्यादा एम्फेसिस जो है वो रिदम के ऊपर और मूवमेंट्स के ऊपर दिया जाता है, ठीक है। Now basic elements means dance, ये भी कह सकते हैं कि dance कितने तरह के, जैसे ऊपर हमने फॉर्म बता दिया, अब dance में हम क्या-क्या नरेट करते हैं, है ना, या क्या-क्या बताते हैं। तो क्लासिकल dance के बेसिकली, अ, थ्री एलिमेंट्स हैं। पहला इसमें नृत्य। These are the basic dance step and are performed rhythmically but devoid of any expression or mood. नृत्य dance फॉर्म के अंदर बेसिकली क्या किया जाता है, जो क्लासिकल dance की बेसिक स्टेप्स होती हैं उनको रिदम के ऊपर परफॉर्म करते हैं, लेकिन फेस के ऊपर किसी भी तरह का एक्सप्रेशन नहीं होगा। dance के अंदर किसी भी तरह के मूड को शो नहीं किया जाएगा या एक्सप्रेस नहीं किया जाएगा। दूसरा है नाट्य। नाट्य बेसिकली शब्द बनाए या नाट्य से बनाए नाटक, या उसको हम रिलेट करते हैं drama से। तो it means dramatic representation and refers to the story that is elaborated through dance recital. Dance के थ्रू किसी स्टोरी का नरेशन करना, ये नाट्य है। और तीसरा नृत्य, it refers to the sentiment and the emotions evoked through dance. It include the mime and the different methods of expression including mudras in the dance.
नृत्य के अंदर बेसिकली क्या होता है, डिफरेंट तरह की जो बॉडी की मुद्राएं होती है, हैंड की पोजीशन होती है, लेग के मूवमेंट्स होते हैं, उन सब के ऊपर ध्यान दिया जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट इसमें इमोशंस को एक्सप्रेस किया जाता है, कोई पर्टिकुलर सेंटिमेंट्स, इमोशंस को या फेशियल एक्सप्रेशंस की तरफ ध्यान दिया जाता है। फिर जितनी भी हमारी बेसिकली आर्ट्स हैं जो एंशिएंट इंडिया से हमारे इंडिया के अंदर चली आ रही हैं, वो सारी की सारी जो है गुरु शिष्य परंपरा के ऊपर बेस्ड हैं। तो dance के अंदर भी गुरु शिष्य परंपरा चली आ रही है हमारे इंडिया के अंदर। इसमें बेसिकली क्या है, the basic meaning is that each dance form is related to guru और teacher and he और she transfer that knowledge of dance to शिष्य और स्टूडेंट। इसमें यह कहा गया है कि जो गुरु है, टीचर है, उनके पास क्या है, dance की नॉलेज है, और कोई स्टूडेंट जब उनसे सीखता है तो वो अपनी dance की इंफॉर्मेशन, dance की नॉलेज को अपने स्टूडेंट में, अपने शिष्य में क्या कर रहे हैं, ट्रांसफर कर रहे हैं। इसी को बोला गया है गुरु शिष्य परंपरा। नाउ जब हम क्लासिकल dance की बात करते हैं तो उसमें एट बेसिक टेक्निकलिटीज हैं। टेक्निकलिटीज का बेसिक मतलब यहाँ पे यह है कि हम dance के थ्रू किन किन एक्सप्रेशंस को एक्सप्रेस कर सकते हैं, किस तरह के dance perform Indian classical dance में होते हैं। तो जो एक्सप्रेशंस हैं आठ, वो है श्रृंगार, श्रृंगार को बोलते हैं लव, दूसरा है हास्य, ह्यूमरस, तीसरा करुण, सॉरो, अगर दुख दिखाना है, है ना dance के अंदर, रौद्र, एंगर, वीर, हीरोइज्म, भयानक, फियर, ठीक है, बीभत्स जो देखने में अच्छा नहीं लग रहा, डिस्गस्ट, अद्भुत, वंडर। तो इस तरह की आठ बेसिक टेक्निकलिटीज को हम dance के अंदर शो कर सकते हैं। अब क्लासिकल डांसेस की बात करते हैं कि कौन-कौन से क्लासिकल dance हैं और किस स्टेट से वो इमर्ज हुए हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली, अ, इसको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि कौन सी dance फॉर्म किस स्टेट से है। तो जैसे भरतनाट्यम क्लासिकल dance है वो तमिलनाडु का है, तमिलनाडु से इमर्ज हुआ है। कथक जो है वो उत्तर प्रदेश का है, कुचिपुड़ी जो है आंध्र प्रदेश का है, ओडिसी जो है उड़ीसा का है, कथकली केरला, सतारिया आसाम, मणिपुरी मणिपुर का है और मोहिनीअट्टम केरला का है, ठीक है। अब देखिए इसमें अगर हम अपने इंडिया का ज्योग्राफिक लोकेशन देखें या हम इंडिया के चारों डायरेक्शंस देखें तो चारों डायरेक्शन में बेसिकली जो ये कथक dance है उत्तर प्रदेश का, ये नॉर्थ इंडियन dance है अकेला। बाकी के dance या तो साउथ इंडियन के, अ, साउथ इंडियन dance है या फिर आपके जो ईस्टर्न स्टेट्स हैं हमारे, जैसे मणिपुर और, अ, क्या कहते हैं आपके आसाम हो गए, है ना, वहां के dance हैं। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज और बता रहा हूँ, हमारे इंडिया के अंदर दो तरह का music चलता है, जो हम क्लासिकल music की बात करते हैं अभी, हालांकि वो हम music में भी डिस्कस करेंगे, यहाँ पे इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बन रहा है।
एक हमारे इंडिया के अंदर चलता है हिंदुस्तानी संगीत और एक चलता है कर्नाटिक संगीत। दोनों ही क्लासिकल फॉर्म है music की। कर्नाटिक संगीत जो चलता है वो चलता है साउथ इंडिया में। साउथ इंडिया के क्लासिकल music को कर्नाटिक संगीत बोला जाता है। और जो नॉर्थ इंडिया में क्लासिकल music चलता है उसको हम क्या बोलते हैं, हिंदुस्तानी संगीत बोलते हैं, ठीक है। तो जितने भी ये हमारे क्लासिकल dance हैं तो ये क्लासिकल music के ऊपर ही परफॉर्म किए जाते हैं, ठीक। तो उसमें से कथक जो उत्तर प्रदेश में होता है, एक अकेला ऐसा dance है जो नॉर्थ इंडियन क्लासिकल music या हिंदुस्तानी music के ऊपर परफॉर्म किया जाता है। अकेला ही एक ऐसा dance है क्लासिकल। बाकी या तो साउथ इंडियन music मतलब कर्नाटिक music के ऊपर परफॉर्म होंगे, या फिर आपका सतारिया और जो मैंने आपको बताया दूसरा मणिपुरी, ये ईस्टर्न स्टेट के अंदर जो क्लासिकल music है उसके ऊपर बेस्ड है, ठीक है। नाउ सेकंड है हमारा इसमें performing art music. तो फंडामेंटल एलिमेंट्स देख लेते हैं पहले music के क्या होते हैं। तो बेसिकली तीन चार फंडामेंटल इसमें एलिमेंट्स होते हैं music के अंदर। पहला है श्रुति, commonly refers to musical pitch. जो music के अंदर पिच होती है उसको श्रुति बोलते हैं। तो आप में से जो स्टूडेंट बेसिकली music जिन्होंने सीखा हुआ है या जो सीख रहे हैं वो इससे बहुत अच्छे से परिचित होंगे कि श्रुति किसको बोला जाता है, पिच किसको बोला जाता है, है ना। तो पिच क्या होता है? Pitch is the shortest interval या shruti is the shortest interval of pitch that human ear can detect. ये शॉर्टेस्ट इंटरवल होता है जहां पे आ, सुर का एक तरीके से कह सकते हैं उतार या चढ़ा, चढ़ाव होता है। तो इस शॉर्टेस्ट इंटरवल को हमारा, हमारा जो ह्यूमन ईयर है वो डिटेक्ट कर सकता है, या म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट पे उसको बजाया जा सकता है, या सिंगर उसको प्रोड्यूस कर सकता है। तो नाट्य शास्त्र के अकॉर्डिंग टोटल 22 श्रुतिज जो हैं वो music के अंदर, इंडियन क्लासिकल music के अंदर होती हैं। सेकंड है स्वर। तो it refers to the type of musical sound. तो ये जो स्वर होते हैं एक तरह से म्यूजिकल साउंड होती है जो एक सिंगल नोट होता है, है ना। और which define a relative position of a note rather than a defined frequency. There are 7 swars in the form of सा रे गा मा पा धा नी। ये हमारे 7 सुर हैं और ये 7 सुर जो होते हैं, स्वर्स जो होते हैं हमारे, वो किसी ना किसी बर्ड या एनिमल की साउंड से रिलेट होते हैं, ठीक है। तीसरा होता है music के अंदर राग। तो राग क्या है? A raag prescribes a set of rules for building a melody. कोई हमें मेलोडी बनानी है, कोई सॉन्ग बनाना है, तो उसके लिए सेट ऑफ रूल्स होते हैं।
है ना, उन सेट ऑफ रूल्स को, मतलब भाई इन इन रूल्स को फॉलो करते हुए हम music बनाएंगे या आ, कोई मेलोडी बनाएंगे। तो ये जो सेट ऑफ रूल्स होते हैं इनको राग बोला जाता है। और इसके अंदर बेसिकली क्या होता है, it is characterized by a combination of notes picked out of the total 22 shrutis. 22 shrutis जो हमने अभी ऊपर देखी उनमें से नोट्स लिए जाते हैं, उनका डिफरेंट कॉम्बिनेशन होता है और इसमें स्वर्स का डिफरेंट कॉम्बिनेशन होता है। Raag involves arrangement of swars in different sequences. All the rags are categorized in such a way that there will be in increasing and decreasing order of swar. जैसे हाई पिच में गाना गाना, लो पिच में गाना गाना, स्वर का उतार हो रहा है, स्वर के अंदर चढ़ाव हो रहा है, है ना, जो music सीखते हैं वो अच्छे से जानते हैं। तो बेसिकली राग क्या होते हैं, राग जो होते हैं स्वर को इस तरह से अरेंज किया जाता है कि या तो वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में होंगे या डिक्रीजिंग ऑर्डर में होंगे, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट राग्स देख लेते हैं, जैसे राग भैरव, तो राग भैरव जो है ये मॉर्निंग राग है, मॉर्निंग के टाइम में इसको गाया जाता है। राग मारवा जो होता है वो लेट आफ्टरनून से लेकर सनसेट के बीच का जो टाइम होता है उस टाइम ये इसको गा सकते हैं। गा तो कभी भी सकते हैं लेकिन इनका एक टाइम फिक्स्ड है, ठीक है। टाइम फिक्स्ड होने का रीजन ये हो सकता है कि उस टाइम पे जो इनका एक पर्टिकुलर टाइम है, अगर हम इनको सुनेंगे तो ये बहुत ज्यादा हमें क्या लगेंगे, मेलोडियस लगेंगे। राग पहाड़ी जो है ये भी इवनिंग राग है, ठीक है। देन राग यमन, ये भी इवनिंग राग है, it's sung from sunset till late evening. जब सनसेट हो जाता है और उसके बाद भी थोड़ा उजाला रहता है तब इसको गाया जाता है। राग जोग, राग जो है वो मिडनाइट राग है, मतलब आफ्टर मिडनाइट, आफ्टर मिडनाइट से लेके जब सुबह होने वाली होती है उससे पहले का जो टाइम है, दो बजे, तीन बजे, चार बजे, है ना, उस टाइम पे इसको गाया जाता है। राग मल्हार जो है इसको रेन से एसोसिएट करते हैं कि अगर इसको बहुत अच्छे से परफॉर्म किया जाए तो बारिश हो सकती है। राग दीपक से जो है इसको फायर से रिलेट किया गया है कि इसको गाने से आग लग सकती है, ठीक है। देन ताल, ताल refers to the beat set for particular composition, ठीक। ताल का मतलब है बीट सेट, जो गाने में बीट आती है उसको ताल बोलते हैं, है ना। हमने एक सात स्वर ले लिया, हमने श्रुति ले ली, हमने कोई राग ले लिया, रा, उस तीनों के बेस पे हमने एक सॉन्ग बना लिया। अब सॉन्ग को क्या देना है, music देना। music देने का मतलब है यहाँ पे उसको ताल देनी है, कैसे गाया जाएगा वो। उस गाना तो हमने राग से डिसाइड कर लिया, लेकिन वो सुनने में अच्छा लगेगा कब, जब उसको ताल मिलेगी, ठीक है। तो it is a sequence of beats performed by singers using hand and finger at Fix time cycles. These rhythmical cycles vary from 3 to 128 beats. तो ताल के अंदर बेसिकली 3 से लेके 128 बीट्स होती हैं और ये रिपीटिव नेचर की होती हैं, है ना। जैसे हमने गाने के अंदर देखा होगा आपने, एक अंतरा होता है, एक मुखड़ा होता है। मुखड़ा दिया, उसके बाद अंतरा गाया जाता है, अंतरा के बाद दूसरा अंतरा गाया जाता है। तो अंतरा जो है उसकी बीट सेम रहेंगी लेकिन लिरिक्स चेंज हो जाती हैं। भाई एक अंतरा हो गया, उसकी उसमें शब्द कुछ और हैं, दूसरा अंतरा है उसमें शब्द कुछ और है, ठीक है। तो इसमें क्या हो गया, ताल का रिपीटिशन हो गया। तो ताल बेसिकली क्या होती है, रिपीट होती है एक ही सॉन्ग के अंदर, ठीक है। तो dance पढ़ लिया, music देख लिया, नेक्स्ट Performing Art है हमारी theatre. तो traditional theatre is a combination of acting, singing, dance, music, dialogue and narration, ठीक है। जो हम अपने ट्रेडिशनल, अ, theatre की बात करते हैं तो इसके अंदर क्या होता है, सिंगिंग होती है, एक्टिंग भी होती है, dance भी होता है, music भी होता है, डायलॉग डिलीवरी भी होती है और स्टोरी का नरेशन भी होता है। तो ये सब मिलके बेसिकली क्या बना रहे हैं, ये theatre बना रहे हैं। It started as a narrative form of art where recitations, dance and music played a central role in depicting the local history, societal ethos, etc. ठीक है, अगर हम, अ, इसकी क्या कहते हैं, अ, theatre की बात करते हैं तो theatre जो है बेसिकली इसमें रिसाइटेशंस होते हैं। Theatre में स्टेज पे कोई एक्टर होगा वो रिसाइटेशन करेगा, dance होगा, music होगा, और इसमें जनरली लोकल history के बारे में या जो सामाजिक लोकाचार है, सोसाइटल इथोस है, उनके बारे में बताया जाता है, ठीक है। और ये जो बेस्ड होता है, it is based on the spontaneous creativity emerging from circumstances. अब मान लीजिए कोई स्टोरी का नरेशन हो रहा है theatre के अंदर, है ना, स्टेज के ऊपर, और वहां पे एक्टर के सामने कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है तो अचानक से उसके अंदर क्रिएटिविटी के कारण एक्टिंग में चेंज आना, उसकी बात की गई है। किस तरह की कंडीशन, किस तरह की सर्कमस्टेंसेस एक्टर के पास आ गई, उसके अकॉर्डिंग उसने अपने आप को किस तरह से इम्प्रोवाइज किया, ये बेसिकली theatre में होता है। ट्रेडिशनल जो theatre रहा है उस वो एक कॉमन फीचर रहा है जिससे कल्चरल एक्टिविटीज जो हैं या कल्चरल जो हमारा कल्चर है उसका प्रमोशन किया जाता था। और theatre के बेसिकली, अ, 6 एलिमेंट्स होते हैं। पहला होता है प्लॉट, मतलब स्टोरी का प्लॉट क्या है, है ना। फिर उसके अंदर स्टोरी के अंदर कौन-कौन कैरेक्टर्स हैं, देन क्या किस तरह के विचार हैं, किस तरह के शब्द यूज किए जाएंगे, डिक्शन का मतलब है किस तरह के शब्द, लैंग्वेज की बात की गई है। फिर music कैसा होगा, और स्पेक्टिकल को बेसिकली बोलते हैं तमाशा, मतलब ओवरऑल जो, अ, स्टेज पे परफॉर्मेंस होगी वो किस तरह की होगी, ठीक है। तो ये बेसिकली theatre है। अब अगर हम ट्रेडिशनल theatre की बात करें कि इंडिया के अंदर किस तरह का theatre है, उसकी डिफरेंट फॉर्म कौन-कौन सी है, तो अलग-अलग स्टेट की ये अलग-अलग फॉर्म्स हैं। जैसे फॉर एग्जांपल भवई, भवई जो है गुजरात और राजस्थान के अंदर theatre जो होता है उसको बोला जाता है। नौटंकी जो होती है वो उत्तर प्रदेश का है। रासलीला जो है उत्तर प्रदेश का है। स्वांग जो है हरियाणा और पंजाब का है। भांड पाथर जो है कश्मीर का है। माच मालवा उत्तर प्रदेश का है। अनिका नाट आसाम का है। दशावतार कोंकण और गोवा रीजन का है। ठीक है, तो ये अलग-अलग तरह के theatre की फॉर्म्स हैं। फिर जब हम मिडीवल पीरियड की बात करते हैं तो मिडीवल पीरियड में क्या हुआ, बहुत सारी रीजनल लैंग्वेज उभर के सामने आई और उसमें लिखा जाने वाला लिटरेचर भी सामने आया। रीजनल लैंग्वेज में लिटरेचर लिखा जाने लगा। लेकिन ये जो रीजनल लैंग्वेज में लिटरेचर लिखा जाने लगा, it did not produce dramatic work, मतलब ज्यादा drama के अंदर यूज नहीं किया गया, theatre के अंदर यूज नहीं किया गया, कंपेरेबल टू एंशिएंट क्लासिक्स, है ना। एंशिएंट टाइम में तो यूज होता था जो एंशिएंट इंडिया का लिटरेचर था, लेकिन जो मिडीवल पीरियड में लिटरेचर लिखा गया वो ज्यादा यूज नहीं होता था। Some innovations happened in religious drama due to socio religious reform. कुछ इनोवेशंस तो हुए, है ना, लेकिन वो इतने ज्यादा नहीं हुए। फिर जब ब्रिटिश कॉलोनियल, ब्रिटिश राज्य हमारे इंडिया के अंदर आया 18 और 19 सेंचुरी में, तो कह सकते हैं जो इंडियन drama था, है ना, उसका आ, क्या कहते हैं एक तरीके से, या theatre की जो आ, एक तरह से जिसमें स्पॉन वो आ गई थी, स्टैग्नेशन आ गया था, वो दोबारा से रिबॉर्न हुआ। और बेसिकली इसके पीछे जो प्रेरणा थी, इम्पीटस था, वो दो सोर्सेज से आया। एक तो इंडिया का रिच हेरिटेज रहा है drama के अंदर, और बाद में जब ब्रिटिश आए तो इंडिया के लोगों को, इंडिया के एक्टर्स वगैरह को वेस्टर्न ड्रामेटिक क्लासिक इंग्लिश जब उन्होंने पढ़ी तो इंग्लिश के drama के बारे में भी पता चला। और इस दौरान काफ़ी कुछ जो है संस्कृत से और वेस्टर्न क्लासिक से ट्रांसलेशन भी हुआ हिंदी में, और फिर उसको drama और theatre में प्रस्तुत किया गया, है ना। तो कह सकते हैं कि an unprecedented development in theatre was the rise of entertainment theatre. और यहीं से एक तरह से जो theatre था वो एक एंटरटेनमेंट का साधन बन गया। This arose in order to provide entertainment to the increasing population of big cities consequent upon industrialization. The new urban theatre is popularly known as Parsi theatre. ठीक है, तो अब धीरे धीरे क्या हुआ, इंडस्ट्रियलाइजेशन भी हो रहा था और साथ में एंटरटेनमेंट के साधन भी बढ़ रहे थे, जिसमें theatre जो है वो काफी उभरा और जो न्यू अर्बन theatre था, शहर के अंदर जो बेसिकली theatre किया जाने लगा, उसको उस टाइम पे पारसी theatre बोला जाता था। This genre was an interesting mixture of western naturalistic drama, opera and several local elements. और इसके अंदर जो ये न्यू अर्बन theatre था जिसको पारसी theatre बोला जाने लगा, इसमें drama, ओपेरा और कुछ लोकल एलिमेंट थे, इन सब का ये कॉम्बिनेशन या मिक्सचर होता था। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा drama. तो drama के बारे में भी भरत मुनि के नाट्य शास्त्र में हमें पढ़ने को मिलता है। तो Bharat Natyashastra was the earliest and most elaborate treatise on drama written anywhere in the world. सबसे पहला जो एक तरह से बोला जाता है कि बुक है, लिटरेचर है, drama के ऊपर जो लिखी गई हो, वो भरत मुनि का नाट्यशास्त्र ही है। इससे पहले कहीं वर्ल्ड में drama के ऊपर बुक नहीं लिखी गई है ना। और इससे हमें ये पता चलता है कि इंडिया जो है drama के फील्ड में काफी टाइम से जो है वर्क इंडिया के अंदर होता आया है। और ये कहा गया कि drama इंडिया के अंदर जो है लगभग 5000 साल पहले ही स्टार्ट हो गया था। The origin of drama in India is closely related to ancient rituals and seasonal festivities. Season के अंदर जो डिफरेंट festivals आया करते थे, या एंशिएंट इंडिया में कई तरह के रिचुअल्स हुआ करते थे, कर्मकांड हुआ करते थे, तो वहां पे drama जो है किया जाता था। The growth in drama took place with the introduction of garden in the curtain in the Kushan era. अब देखिए, आ, अगर हम drama की बात करें तो कुषाण ईरा जो हुआ, कुषाण डायनेस्टी या कुषाण के जब राजा हुए, कुषाण राज्य बना, उस टाइम पे drama की ग्रोथ बहुत ज्यादा हुई, क्योंकि स्टेज के ऊपर बेसिकली जो है कर्टेन, जैसे स्टेज पे होता है ना, आज की डेट में भी आप देखें स्टेज के ऊपर कई तरह के कर्टेन यूज किए जाते हैं, पर्दा जिसको बोलते हैं, तो कर्टेन का इस्तेमाल होना शुरू हो गया। Traditionally the theatre consisted the auditorium, stage and the back stage which is behind the stage. तो अगर हम देखें theatre जो होता है उसमें ऑडिटोरियम होता है, स्टेज होती है और बैक स्टेज होती है, है ना। और जो कर्टेन होता है वो किसको, स्टेज और बैक स्टेज को सेपरेट करता है। Drama was perform without scenery and decorations. जब पहले drama परफॉर्म किया जाता था तो कोई सीनरी यूज नहीं होती थी या कोई डेकोरेशन जो है वो यूज नहीं होती थी। It was more acting and gesture by the actor. इसमें ज्यादा फोकस जो है एक्टिंग के ऊपर किया जाता था और जो एक्टर के गेस्चर्स हैं, है ना, जो एक्सप्रेशंस हैं, उनके ऊपर ज्यादा ध्यान दिया जाता था। Costume and makeup were regulated by a convention so that roles were immediately recognizable.
अब मान लीजिए कोई कैरेक्टर प्ले करना है drama के अंदर, तो उस कैरेक्टर का मेकअप वैसे ही होता था, कॉस्ट्यूम वैसे ही पहनाए जाते थे, जिससे उस कैरेक्टर को इजीली ऑडियंस पहचान सके। Most type of drama had a hero. अब drama के अंदर हीरो, हीरोइन, विलेन, विदूषक या कॉमेडियन हुआ करते थे। और जो बेसिकली थीम्स हुआ करते थे drama के, वो क्या हुआ करता था, वो लव हुआ करता था। The drama generally opened with a benediction song followed by a prologue in the form of dialogue discussion between the chief actor and his actress giving the title, nature and occasion of the play. सबसे पहले बेनेडिक्शन सॉन्ग होता था, किसी की प्रशंसा में कोई सॉन्ग गाया जाता था। उसके बाद जो एक्टर और एक्ट्रेस स्टेज पे आके उनके बीच में डायलॉग डिलीवरी हुआ करती थी, है ना, और उससे पता चल जाता था कि ये जो drama है किस बारे में, क्या टाइटल है, क्या इसका नेचर है, ठीक। Violence and death were forbidden to be performed in the stage. और पहले के जो drama हुआ करते थे उसमें वॉयलेंस या डेथ जो है जनरली नहीं दिखाई जाती थी। At the end of the play, जब प्ले हो जाता था तो कंक्लूजन या कंक्लूडिंग वर्स उसमें आ जाता था और वोट ऑफ थैंक्स एक्टर्स को या जो भी उसको प्रोड्यूस करते थे drama को वो दिया जाता था। नेक्स्ट है हमारा painting, ठीक है। The tradition of painting has been carried on the Indian subcontinent since the ancient time. Painting की बात करें तो ये तो एंशिएंट इंडिया से ही हमारे इंडिया के अंदर चली आ रही है, है ना। इंडियन क्लासिकल पेंटिंग्स जो थी basically, uh, became a sort of blend of for the various tradition influencing them. जैसे जैसे painting को, uh, कई तरह के ट्रेडिशन ने इन्फ्लुएंस किया, वैसे वैसे painting हमारी इमर्ज होती चली गई, ठीक। Indian painting provide an aesthetic continuum that extend from the early civilization to the present day. जब हम पुरानी पेंटिंग्स को स्टडी करते हैं तो हमें एंशिएंट इंडिया से लेके अब तक मॉडर्न इंडिया तक बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है, बहुत सारी नॉलेज मिलती है। स्टार्टिंग में जब painting बनती थी, थी वो रिलीजियस नेचर की होती थी, है ना। लेकिन जैसे जैसे ईयर पास होते गए इंडियन painting के अंदर डिफरेंट तरह के फ्यूजन्स होने लगे, कई तरह के कल्चर, कई तरह के ट्रेडिशंस हमें painting में देखने को मिले। और जब कॉलोनियल ईरा था, ब्रिटिश ईरा था, तो इंडिया की painting के ऊपर वेस्टर्न इन्फ्लुएंस भी हुआ, है ना। By the time of independence in 1947, several schools of art in India provide access to modern techniques and ideas. 1947 independence के बाद कई सारे स्कूल हमारे इंडिया के अंदर painting के डेवलप हुए जो मॉडर्न टेक्निक्स और आइडिया के बारे में स्टूडेंट्स को बताते थे। कई तरह की गैलरीज एस्टेब्लिश की गई जिसमें आर्टिस्ट जो थे अपने पेंटिंग्स को शोकेस किया करते थे, दिखाया करते थे, ठीक है। और जब इंडिया के अंदर 1990 में लिबरलाइजेशन आया, इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन आया, तो वहां पे painting के अंदर भी क्या हुआ, एक तरीके से डेवलपमेंट हुआ, क्योंकि कई तरह के जो आर्टिस्ट थे वेरियस फील्ड्स के, ठीक है, वो कई तरह की स्टाइल्स जो है अपने वर्क में लाने लगे। तो बेसिकली हमारे इंडिया के अंदर जो है दो तरह की पेंटिंग्स होती हैं अगर हम क्लासिफिकेशन देखें। एक होती है mural paintings. मुराल पेंटिंग्स जो होती हैं वो लार्ज वर्क होते हैं और इन पेंटिंग्स को वॉल्स के ऊपर जनरली किया जाता है, दीवारों के ऊपर किया जाता है। दूसरी होती है miniature paintings, they are executed on a very small scale, छोटे स्केल पे किया जाता है फॉर द बुक और एल्बम्स, बुक के ऊपर लगानी है या एल्बम्स बनानी है, है ना, और ये पेपर और क्लोथ के ऊपर जनरली की जाती है। नेक्स्ट है हमारा Martial Arts. तो India is famous for its martial art have developed since ancient time. India के अंदर Martial Art जो है वो कई तरह की रही है। एंशिएंट इंडिया से ही या एंशिएंट टाइम से ही इंडिया के अंदर Martial Art जो है चली आ रही है, लेकिन आज की डेट में देखें तो वो Martial Art जो इंडिया की है अपनी, वो धीरे धीरे क्या हो रही है, खत्म हो रही है, है ना। The term martial art refers to creativity exhibited by warriors while fighting against their opponents. Martial art का मतलब यह है कि जब कोई वॉरियर जो है अपने अपोनेंट से लड़ रहा है तो वो क्या टेक्निक अपनाएगा, क्या क्रिएटिविटी करेगा, उसको Martial Art बोला गया, ताकि वो अपने अपोनेंट को हरा पाए। These warriors use different gestures, postures and techniques to overcome their opponents. Nowadays, these art forms are used in rituals, celebrations, in sports, means of physical fitness as a self-defense. आज की डेट में देखें तो ये जो डिफरेंट आर्ट फॉर्म्स हैं ये कई तरह के रिचुअल्स में परफॉर्म की जाती हैं, सेलिब्रेशन में परफॉर्म की जाती हैं, है ना, स्पोर्ट्स इनके ऊपर कुछ बेस्ड होते हैं, या फिजिकल फिटनेस के लिए या सेल्फ डिफेंस के लिए भी इनको यूज किया जाता है। और बहुत सारी जो आर्ट्स हैं वो dance और योगा से रिलेट करती हैं, ठीक है। तो अब हमारे इंडिया के अंदर कौन-कौन सी Martial Arts हैं, तो अलग-अलग स्टेट की बेसिकली अलग-अलग Martial Arts हैं, तो देख लेते हैं उनको कुछ इंपॉर्टेंट। जैसे कलारी पयट्टू, ये केर-, केरल की Martial Art है। देन सिलंबम, ये तमिलनाडु की Martial Art है। गतका, ये पंजाब में चलती है Martial Art. मुस्ती युद्ध, ये वाराणसी का है, हमारे यूपी का। थांग था मणिपुर का है। लाठी पंजाब और बंगाल में इसको स्किलफुली चलाना सीखते हैं, Martial Art में आता है ये भी। देन मर्दानी खेल महाराष्ट्र, परिखांदा बिहार, झारखंड और उड़ीसा, इनबुआन रेसलिंग मिजोरम, थोड़ा हिमाचल प्रदेश। तो ये फाइटिंग या सेल्फ डिफेंस की आर्ट है, है ना, जैसे जूडो कराटे है, ठीक। तो वैसे ही हमारे इंडिया के अंदर भी कई तरह की Martial Arts हैं और डिफरेंट स्टेट के अंदर डिफरेंट, अ, तरह की Martial Arts हैं, उसके एग्जाम्पल मैंने आपको यहाँ पे बताए।
नेक्स्ट हमारा इसमें आज का अभी हमारा सेकंड लास्ट टॉपिक है फेयर एंड फेस्टिवल। आज का लेक्चर जो है थोड़ा बड़ा होने वाला है, ठीक है। आ, हमारे इंडिया के अंदर, क्योंकि हमारा इंडिया जो है पहले से ही बहुत ज़्यादा रिलीजियस रहा है, कई तरह के कल्चरल ओकेजन्स होते हैं, कई तरह के festivals होते हैं इंडिया के अंदर, कई तरह की कल्चरल एक्टिविटीज़ होती हैं। तो इंडिया को कह सकते हैं कि इंडिया जो है फेस्टिवल और जो फेयर मतलब मेला जो लगता है, है ना, उसका देश रहा है। तो every Indian state and socio culture group has its unique tradition which reflect in their celebrations. तो हर एक स्टेट का अपना एक सोशो कल्चर ग्रुप है, एक आइडेंटिटी है जो उसके सेलिब्रेशन में देखने को मिलता है। जो डिफरेंट स्टेट के पीपल हैं वो फोक music यूज करते हैं, डांसेस करते हैं या कुछ और फॉर्म्स होते हैं एंटरटेनमेंट की, जिससे वो इम्पोर्टेंट ओकेजन पे क्या करते हैं, एंजॉय करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली इंडिया के जो फेस्टिवल है उनको हम तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। जैसे एक तो हो गए नेशनल या पॉलिटिकल, फिर दूसरे हो गए रिलीजियस और तीसरे हो गए इकोनॉमिक। तो most Indian festival are connected to seasons and economic activities. India के जनरली जो festivals हैं वो या तो इकोनॉमिक एक्टिविटी से रिलेट करते हैं उनको, या फिर डिफरेंट सीजन से रिलेट करते हैं, ठीक। और फेयर और फेस्टिवल का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, जो लाइफ के अंदर एक मोनोटोनी आ जाती है, है ना, बोरिंग लाइफ होने लगती है, तो उसको ब्रेक करने में फेयर और फेस्टिवल बहुत हेल्प करते हैं। Cultural activities organised on these occasions invigorate everyone. Cultural activities जो होती हैं फेस्टिवल के दौरान, Fairs के दौरान, तो वो हर एक इंडिविजुअल को बेसिकली क्या करती हैं, खुश कर देती हैं, है ना, खुशी का माहौल बन जाता है। इकोनॉमिक एक्टिविटीज जो होती हैं वो बूस्ट होती हैं, क्योंकि आर्टिजन और जो क्राफ्ट्समैन होते हैं वो फेयर के अंदर अपने स्टॉल्स लगाते हैं और अपने सामान को सेल करते हैं, ठीक है। तो कुछ हम बेसिकली यहाँ पे देख लेते हैं जो हमारे इंडिया के अंदर कौन-कौन से फेस्टिवल हैं, मेजर festivals और Fairs कौन-कौन से हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे इंडिया के अंदर जैसे कुछ फेस्टिवल हैं, इंडिपेंडेंस डे और रिपब्लिक डे, ये सेकुलर festivals हैं, है ना, क्योंकि फेस्टिवल सेकुलर होगा या रिलीजियस होगा। होली, दिवाली, छठ, ओनम, इस तरह के जो festivals हैं ये रिलीजियस festivals हैं, ठीक है। तो अब इंडिया के डिफरेंट स्टेट में अलग-अलग फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं। तो मेजर फेस्टिवल देख लेते हैं इंडिया के अंदर कौन-कौन से हैं। होली, महाशिवरात्रि, दिवाली, नवरात्रि, विनायक चतुर्थी, गुरु पूर्णिमा, थाई पोंगल, रक्षाबंधन, बसंत पंचमी, करवा चौथ, बैसाखी, देन आपका बुद्ध पूर्णिमा, जन्माष्टमी, क्रिसमस, रमजान, मुहर्रम, ईस्टर एटसेट्रा। तो ये हमारे इंडिया के फेमस या इम्पोर्टेंट festivals हैं, मेजर रिलीजियस festivals हैं। इंपॉर्टेंट Fairs की अगर हम बात करें तो कुंभ मेला लगता है, चार जगहों पे कुंभ मेला लगता है, पुष्कर मेला लगता है, कुल्लू मेला लगता है हिमाचल प्रदेश में कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में, दशहरे के टाइम में। रथ यात्रा होती है जगन्नाथपुरी में। होला मोहल्ला होता है होली के टाइम में, जनरली जो हमारे गुरुद्वारे होते हैं उसमें होला मोहल्ला होता है। अजमेर शरीफ में उर्स होता है, ऐसे गोवा कार्निवल होता है। तो ये हमारे कुछ Fairs हैं, है ना, मेले हैं इंपॉर्टेंट। और लास्ट टॉपिक है आज का हमारा Indian Cinema, ठीक, तो इसको भी जल्दी से देख लेते हैं। जो हमारा सिनेमा है वो बेसिकली शॉर्ट फॉर्म है किसकी, सिनेमेटोग्राफी की। उसको शॉर्ट में हम क्या बोल देते हैं, सिनेमा बोल देते हैं। And it refers to the art of film making. तो सिनेमा क्या हो गया, आर्ट ऑफ फिल्म मेकिंग। अब जो हमारा Indian Cinema है उसको हम कई पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। पहला है हमारा इसमें फर्स्ट अर्ली Indian Cinema 1898 टू 1945 तक। तो इसका मतलब यह हुआ कि 1898 में मूवीज हमारे इंडिया के अंदर बनना शुरू हो गई थी और 1945 तक आते आते उसको हम बोलते हैं अर्ली Indian Cinema. तो इसको हम दो कैटेगरी में डिवाइड करेंगे। पहली कैटेगरी है एज ऑफ साइलेंट फिल्म्स। तो जो पहले फिल्म्स बनती थी वो साइलेंट हुआ करती थी, उसमें कोई डायलॉग डिलीवरी कुछ नहीं होती थी। The dialogues delivered by actors were not audible to viewers because technology was not advanced enough to record both visuals and audio simultaneously. क्योंकि पहले टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप नहीं हुई थी कि आवाज को और जो आपके विजुअल्स हैं उनको एक साथ रिकॉर्ड किया जा सके, है ना। The plot used to be told through writing using title cards. अब स्टोरी किस बारे में, तो बीच बीच में टाइटल कार्ड्स दिखाए जाते थे फिल्म के अंदर कि अच्छा ये टाइटल है तो अब इससे रिलेटेड जो है आगे का पार्ट होगा। These silent films were not completely silent. Completely silent नहीं होती थी क्योंकि ओरिजिनली जो मूवी को जब शूट कर रहे हैं तो ओरिजिनल कुछ साउंड होती थी वो रिकॉर्ड हो जाया करती थी। They were accompanied by live sounds. A small or orchestra used to play music during the films as per the nature of scene. Orchestra को लाइव ऑर्केस्ट्रा यूज किया जाता था और जब मूवी बन रही होती थी, उसकी रिकॉर्डिंग हो रही होती थी, उसी टाइम पे लाइव ऑर्केस्ट्रा बजाया जाता था, तो वो साउंड थोड़ी बहुत उसमें रिकॉर्ड हो जाया करती थी। फिर दूसरी जो एज आई इसी में वो थी टॉकिंग फिल्म्स और टॉकीज की। टॉकिंग फिल्म को बोलते हैं टॉकीज। तो start of 1930 a new era of talkies commenced in Indian cinema. Talkie was a sound film और a motion picture having synchronised sound. तो बेसिकली टॉकी जो थी वो साउंड फिल्म थी, उसमें विजुअल के साथ साथ आपको आवाज भी सुनाई देने लगी। तो जो फर्स्ट फिल्म थी इंडिया की जिसके अंदर साउंड भी सुनाई देती या जो पहली बोलती फिल्म थी, उस फिल्म का नाम था alam ara. The release this release set a new trend and regional talkies also start after alam ara. Now golden era किसको बोलते हैं, वो 1940 से लेके 1960 तक। In the 1940 Indian cinema picked up the new masala themed film depicting music, dance and romance. 1940 में एक तरीके से जो हमारी इंडियन मूवीज बनती थी उनको एक फॉर्मूला मिला कि फिल्म के अंदर music हो, dance हो, रोमांस हो, ठीक है। तो इसको इनको बोला जाने लगा कि ये मसाला थीम्ड फिल्म हुआ करती थी। और इस टाइम पे जो लीडिंग डायरेक्टर्स थे फिल्म मेकिंग में वो थे Gurudutt, Raj Kapoor, Bimal Roy, Mehboob Khan. They brought new depth to the themes prevalent in India. This era laid the foundation stone of Indian cinema, inspiring generation of filmmakers, है ना। इस ईरा ने एक तरह से फाउंडेशन स्टोन रखा, आधारशिला रखी, जिससे Indian cinema के अंदर और लोग जो है आने लगे और Indian cinema जनरेशंस जो थी फिल्म मेकर्स थी उनको एक तरह से अपनी तरफ आकर्षित करने लगा। फिर जब 1947 में हमारा इंडिया आजाद हो गया तो एक स्टैचुरी बॉडी बनाई गई, है ना, मतलब फिल्मों के लिए एक रूल बनाए गए, was created by enacting the Cinematograph Act in 1952, है ना। और जो एक एक्ट बनाया गया जिसका नाम था सिनेमेटोग्राफ एक्ट, और इस एक्ट के थ्रू एक बोर्ड बनाया गया, central board of film certification, जो फिल्म को सर्टिफिकेट देने का काम करता है, है ना। और इसको किसके अंडर रखा गया, ministry of information and broadcasting के अंदर। फिर क्लासिक डिकेड आया Indian cinema का, जो 1970 और 1980s की बात की गई, और इसमें जो है बेसिकली जो music सॉरी आपका सिनेमा या फिल्म्स हुआ करती थी उसमें रोमांस और एक्शन हुआ करता था। इस टाइम के जो डोमिनेटेड फिल्म मेकर्स थे वो थे रमेश सिप्पी, ऋषिकेश मुखर्जी, विजय आनंद, है ना। और इस टाइम पे जो मूवीज आई लाइक जंजीर एंड शोले, तो इन्होंने बहुत ज्यादा कमर्शियल सक्सेस गेन की, है ना। और इन्होंने Indian cinema के अंदर एक ट्रेंड सेट किया। The term Bollywood was coined during the 1970, जो टर्म आज की डेट में हम बॉलीवुड बोलते हैं तो वो 1970 में ही कॉइंड की गई, है ना। और यहाँ पे एक कन्वेंशन बनाया गया, convention of commercial Bollywood film CCBF। और लास्ट स्टेज थी इसमें new Bollywood phase of Indian cinema 1990 से लेके अब तक का जो टाइम रहा है, तो during the late ninety, 1980 Indian cinema faced a phase of stagnation. अब देखिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात है, लेट नाइनटीन एटीज में, मतलब 86, 87, 88, 89, इस दौरान क्या हुआ, Indian cinema में एक स्टैग्नेशन आ गया, मतलब एक ही तरह की मूवी बनती थी और मूवी के अंदर बहुत ज्यादा वॉयलेंस दिखाया जाने लग गया, music की क्वालिटी गिर गई, पिक्चर्स की क्वालिटी गिरने लगी, है ना। और इस केस में बहुत सारे वीडियो थैप्ट भी होने लगे, मतलब पायरेसी वगैरह ये सब स्टार्ट हो गया था। तो इसको बोला, बोला गया कि भाई अब, अ, हो सकता है कि इंडियन मूवीज के अंदर इतना ज्यादा डेवलपमेंट ना हो। लेकिन जब एक फिल्म आई है चोपड़ा की, आप लोगों ने देखी भी होगी, चांदनी, है ना। तो वहां से क्या हुआ, वहां से एक Indian cinema के अंदर Indian cinema ने दोबारा से रफ्तार पकड़ी, और क्या कह सकते हैं कि Indian cinema का क्या हुआ, पुनर्जन्म हुआ, और यहाँ पे रोमांस का ईरा फिर से स्टार्ट हुआ। नहीं तो अब फिल्मों में क्या होने लग गया था, बहुत ज्यादा वॉयलेंस दिखाने लग गए थे, ठीक। The beginning of the twenty first century marked commencement of an era of technological evolution. अब क्योंकि हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हैं तो मूवी के अंदर भी आ, बहुत सारी टेक्नोलॉजी का आज की डेट में इस्तेमाल होने लगा है, जैसे new technology, advancement in terms of animation, special effects, sound effect, digital projectors, latest production techniques etcetera. इन सब का यूज करके जो हमारी इंडियन फिल्म्स हैं उनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा इम्प्रूव्ड हुई है, और हमारे Indian cinema की जो पॉपुलैरिटी है वो इंडिया में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी बहुत ज़्यादा हुई है, है ना। और Indian cinema जो है आज की डेट में मासेस, मासेस का मतलब है जो आम लोग हैं, सब लोग हैं, उनको अपनी तरफ क्या करता है, अट्रैक्ट करता है, ठीक है। तो इसी वीडियो लेक्चर के साथ हमारा जो ये सब्जेक्ट है Indian Tradition Culture and Society, इसकी जो वीडियो लेक्चर सीरीज है वो खत्म होती है, है ना। यहाँ तक हमने सारा सिलेबस ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया है। आप लोग इनको देखें और अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर करें। आज के लेक्चर में हम बस इतना ही रखते हैं। Thank you.